इस चिंटू के और इसके बगल इसकी प्यारी सी बहन चिंकी भी बैठी हुई है। इन दोनों के घर के ऊपर क्या हो रहा है? अरे ये क्या, यहाँ तो दो दो हाथी आई हुई है और ये दोनों हाथियाँ आपस में क्यों मारपीट कर रही है? अभी इन दोनों को नीचे उतारते हैं, नहीं तो घर ही टूट जाएगा। और यहाँ इस वाले बच्चे के सामने क्या हो रहा है? अरे ये क्या, इस छोटी वाली लड़की को क्या हो गया? इसके मुंडी को ये देखो, दो दो छिपकलियां आई हुई है और इस प्यारी सी लड़की की मुंडी को खा ले रही है और इस दूसरी वाली लड़की को भी खा ले रही है। चलो इन दोनों छिपकलियों को यहाँ से भगाते हैं। अरे ये क्या, छिपकलियों को भगाने के लिए छोटे वाले सुपरमैन आए हुए थे और छोटे वाले सुपरमैन का एक पैर ही तोड़ डाला। ये देखो, और इसके हाथ को तोड़ने के लिए गया हुआ है। इन दोनों छोटे छोटे जानवर को भगाना पड़ेगा। अरे ये क्या, यहाँ तो सब बहुत गलत हो रहा है। चलो यहाँ सबकी मदद करते हैं। और देखो कौन आया हुआ है। अरे वाह, ये क्या, जंगल की राजा शेर और ये बाघ आए हुए हैं अपने ऊपर किसी को बिठा के लेकर, मोटे वाले सुपरमैन को और ये मोटे वाले हल्क जी को बिठा के लेकर आए हुई है। चलो सबसे पहले इनको यहाँ से नीचे उतारते हैं। चलते रहो आगे, तुम चलते रहो। अरे बहुत बढ़िया। और सबसे पहले छिपकली को यहाँ से भगाओ, इस वाली छिपकली को यहाँ से तुम पहले नीचे उतरो। अरे बहुत बढ़िया, नीचे उतरो। और इस वाली छिपकली को यहाँ से भगाना है तुमको। अरे बहुत बढ़िया, छिपकली तुम यहाँ से भागते हुए चली जाओ। चलो छोटे वाली लड़की को नीचे करते हैं और छिपकली को लेकर जाने के लिए अरे वाह, कोई डॉल्फिन मछली आई हुई है। चलो इस डॉल्फिन मछली के ऊपर छिपकली को बिठाते हैं। और इस दूसरी वाली छिपकली, चलो इसको भी पहले यहाँ से भगाओ। इस दूसरी वाली छिपकली को भी भगाते हैं। अरे बहुत बढ़िया, जाओ डॉल्फिन मछली, तुम इन दोनों छिपकलियों को यहाँ से लेकर चली जाओ, लेकर जाते रहो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। अब इस छोटी सी लड़की को तो अस्पताल लेकर चलना पड़ेगा इसकी दवा करवाने के लिए। और इस वाले के बगल में ये क्या, छोटे वाले सुपरमैन, चलो इनकी भी मदद करते हैं। और इनकी मदद करने के लिए जंगल के राजा शेर के ऊपर मोटे वाले हल्क जी बैठे हुए हैं। आ जाओ और तुम भी नीचे उतरो और इस छोटे जानवर को नीचे गिराओ, इस दूसरे वाले को भी नीचे गिरा दो और तुम जाओ अपने शेर के ऊपर बैठो। इन छोटे छोटे जानवर को यहाँ से लेकर चलते हैं, कहीं दूर लेकर चलेंगे। अरे बहुत बढ़िया, इन छोटे छोटे जानवर को कहीं बहुत दूर लेकर चलते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। इस छोटे वाले सुपरमैन की इनके पैर को तोड़ डाला और इस छोटी वाली लड़की, इन दोनों के लिए डॉक्टर जी को बुलाना पड़ेगा इनकी सुई दवा करवाने के लिए। और ये चिंटू बेटा बैठे हुए हैं, इनके बगल में इनकी प्यारी सी बहन चिंकी। और यहाँ घर के ऊपर, अरे ये क्या, ये छोटा सा लड़का डर के मारे घर के ऊपर जाकर बैठा हुआ है। इस चिंकी बिटिया के बगल में अरे वाह, इनके प्यारे से पिताजी और इनके मम्मी जी दोनों लोग आए हुए हैं। इनके मम्मी जी के हाथों में दो छोटी छोटी लड़कियां बैठी हुई हैं। तुम सभी आराम से यहाँ बैठे रहो। चलो पहले चिंकी बिटिया के घर के ऊपर चलते हैं। अरे ये क्या, तुम दोनों हाथियां आपस में क्यों मारपीट कर रहे हो? चलो पहले इन दोनों को नीचे उतारते हैं। अरे बहुत बढ़िया, ये दूसरी वाली हाथी तुम भी नीचे उतरो। अरे ये क्या, यहाँ तो कुछ खाने के लिए आया हुआ है, वाटरमेलन तरबूज। मुझे लगता है इसी के लिए ये दोनों हाथी आपस में मारपीट कर रही थी। चलो इस वाले तरबूज के दो टुकड़े करेंगे। ये देखो दो टुकड़े करने वाला आया हुआ है। अरे बहुत बढ़िया, इसी से इसके दो टुकड़े करोगे और एक टुकड़े तुम खा लेना दूसरा वाला टुकड़ा तुम खा लेना, लेकिन आपस में मारपीट ना करना। आओ तुम दोनों को नीचे उतारते हैं। अरे बहुत बढ़िया, जाओ तुम इस छोटी सी लड़की को अपने ऊपर बिठाकर डॉक्टर जी के घर पर लेकर जाओ, इनकी दवा करवाने के लिए लेकर जाते रहो। बहुत बढ़िया। और इस दूसरी वाली हाथी, दूसरी वाली हाथी तुम भी नीचे उतरो। और तुम ये क्या, इस छोटे से सुपरमैन को अपने ऊपर बिठाओ और इनकी जाओ। अरे ये क्या, छोटे वाले सुपरमैन तुम नीचे ना गिरो, तुमको डरने की कोई बात नहीं। जाओ तुमको हाथी भी लेकर जाएगी, जाओ हाथी लेकर जाते रहो। अरे वाह बहुत बढ़िया। इस वाले बच्चे के बगल में ये क्या हो रहा है? अरे वाह, यहाँ तो दो दो मधुमक्खी आई हुई है और इस दोनों मधुमक्खियों के पीछे ये क्या बड़ी सी अलमारी क्यों आई हुई है? इस वाले अलमारी के ऊपर कौन बैठा हुआ है? अरे रैबिट, खरगोश बैठा हुआ है। चलो इस वाले अलमारी को खोल के देखते हैं। सबसे पहले इन दोनों को आगे आओ और ये दूसरी वाली मधुमक्खी तुम भी आगे आओ। चलो इसको पहले ओपन करते हैं, इसकी चाबियां बनी हुई है। अरे वाह बहुत बढ़िया। अरे ये क्या, इसको खोलने के लिए चाबियों को पहले घुमाना पड़ेगा। अरे वाह ये क्या, अरे इसमें तो कुछ नहीं है। मुझे लगता है ये दोनों लोग आए हुए हैं इसी के अंदर बैठने के लिए। जाओ मधुमक्खी तुम आराम से बैठ सकती हो। और ये दूसरी वाली मधुमक्खी तुम भी जाओ आराम से बैठ जाना। अब तुम दोनों को डरने की कोई बात नहीं। अरे बहुत बढ़िया। ये घर के ऊपर खरगोश भाई, आओ तुमको यहाँ नीचे उतारते हैं। तुम देखने में तो बहुत सुंदर लगते हो। तुम्हारे बगल में ये कोई ढोलक बजाने वाला आया हुआ है। ढोलक बजाने वाले गणेश जी, इनके हाथों में कोई प्यारी सी आइसक्रीम भी आई हुई है। तुम आराम से आइसक्रीम को खाना और खूब सारा ढोलक बजाना। चलो तबला बजाते रहो। अरे वाह बहुत बढ़िया। अरे रुक जाओ भाई रुक जाओ, तुम्हारे बगल में ये घर के अंदर कौन लेटा हुआ है? अरे ये क्या, ये तो स्पाइडरमैन है। इनके पास तो बड़ी सी बंदूक है। इस बंदूक का निशाना किसके ऊपर लगाए हुए हो? अरे ये क्या, छोटी वाली हाथी के ऊपर। अरे ना स्पाइडरमैन, ये तुम क्या कर रहे हो? चलो छोटे वाले हाथी को यहाँ घर के ऊपर बिठा देंगे। अरे स्पाइडरमैन, ये हाथी बहुत प्यारी बहुत सुंदर है। इसके ऊपर तो छोटी सी कुर्सी भी लगी हुई है। और इस छोटी वाली लड़की को आओ यहाँ बिठा देते हैं। अरे बहुत बढ़िया, ये आराम से हाथी की सवारी कर लेगी। और यहाँ घर के पीछे कोई पंछी भी आया हुआ है। आओ इस वाले पंछी को यहाँ बिठाएंगे, इस वाले अलमारी के ऊपर बिठाएंगे। ये प्यारा सा लड़का कौन है? एक छोटा सा लड़का, एक बड़ी सी लड़की। ये तो डॉक्टर जी के सभी बच्चे हैं। और यहाँ घर के नीचे ये क्या, घर की सुरक्षा करने के लिए स्पाइडरमैन आए हुए हैं। और यहाँ ढोलक बजाने वाली प्यारी सी बिल्ली भी आई हुई है। अरे बिल्ली ढोलक बजाते रहो, बहुत बढ़िया। इसके पास भी एक आइसक्रीम, एक ढोलक बजाने वाली बिल्ली, दूसरी ढोलक बजाने वाले गणेश जी। तुम दोनों बहुत बढ़िया ढोलक बजा लेते हो। इस प्यारे से डॉक्टर जी की सुंदर सी बीबी तो यहाँ रुकी हुई है, इनके पीछे छिपी हुई है। आज आपसे दवा करवाने के लिए कौन आया हुआ है? आओ इसका पता लगाते हैं। अरे ये क्या, ये तो कोई हंस आया हुआ है और इसके बगल में कोई छोटा सा बच्चा भी आया हुआ है। और यहाँ पर ये क्या, दो दो हाथियां। अरे ये क्या, ये तो छोटी सी लड़की को लेकर आई हुई थी। इन दोनों की दवा हो गई। अब तुम दोनों लोग अपने अपने घर वापस जा सकते हो, जाते रहो। अरे वाह, और ये छोटे वाले सुपरमैन भी, तुम भी अपने घर वापस चले जाओ।
बहुत बढ़िया। चलो अब इसकी दवा करते हैं। इसको क्या हो गया? मुझे लगता है ये अंडा देने वाली है। चलो दे। अरे ये क्या, ये छोटा सा बच्चा आया हुआ है इसकी देखभाल करने के लिए। आओ तुमको पहले मोटी वाली सुई लगेगी, इसके बाद आज ये अंडा देने वाली है। चलो इसके अंडे को बाहर निकालते हैं। अरे ये क्या, अरे एक अंडे, और इसके बाद ये क्या, दूसरा वाला अंडा, और ये तीसरा वाला अंडा। अरे बहुत बढ़िया, ये लो हंस, तुम अपने अंडे की सुरक्षा करो। और ये छोटा वाला बच्चा ये भी, तुम भी आराम से बैठे रहो। चलो इसको मोटी वाली सुई लगा देते हैं, जिससे इसको दर्द नहीं होगा। यहाँ तो मोटी वाली सुई आई हुई है। अरे बहुत बढ़िया, इसके पेट में लगा दो। अरे वाह बहुत बढ़िया। चलो मोटी वाली सुई को नीचे करते हैं। अब तुम आराम से यहाँ बैठे रहो। और तुम्हारे पीछे ये कौन आया हुआ है? अरे वाह, ये तो बड़े से बंदर जी आए हुए हैं। और इनके ऊपर ये कौन बैठा हुआ है? अरे बड़ी सी चिड़िया, तुम यहाँ बंदर के ऊपर जाकर क्यों बैठी हुई हो? आओ तुमको नीचे उतारते हैं, नहीं तो अगर बंदर मामा डॉक्टर जी से तुम्हारी शिकायत कर देंगे तो तुमको मोटी वाली सुई लग जाएगी, इसीलिए तुम भी नीचे बैठे रहो। चलो चलते हैं आगे की कहानी में। अरे ये क्या, यहाँ तो एक और गुड्डा बैठा हुआ है। इसके सामने कितना सुंदर सा नल आया हुआ है, पानी देने वाला नल। और इस वाले गुड्डे के बगल में एक और दूसरा वाला गुड्डा, इसके सामने भी एक नल लगा हुआ है पानी देने वाला। अरे ये क्या, इन दोनों गुड्डों के घर के अंदर कोई बिल्ली आ गई है। अरे ये तो सारा दूध पीकर खत्म कर दी, इसको यहाँ से भगा दो, नहीं तो तुम दोनों गुड्डे क्या दूध पियोगे। इसको तुरंत यहाँ से भगाओ। अरे बिल्ली म्याऊं, तुम यहाँ से तुरंत भागते हुए चले जाओ। अरे जाते रहो, बहुत बढ़िया। अरे ये क्या, पानी देने वाले नल को नीचे गिरा दी। अरे इसको सीधा कर दो और इसको भी यहाँ से भगा दो। अरे वाह बहुत बढ़िया। अरे ये क्या, यहाँ दो दो जानवर किसको लेकर जा रहे हैं? अरे ये नन्ही मुन्नी चिड़िया को क्यों लेकर जा रहे हैं? ये दोनों चिड़िया तो आई हुई थी यहाँ पकवान बनाने के लिए। अरे इन दोनों को चलो नीचे उतारते हैं। और इस दूसरी वाली चिड़िया तुम भी नीचे उतरो। और ये दोनों चिड़िया आज मिलकर पकवान बना रही थी इन दोनों प्यारे प्यारे से गुड्डों के लिए। चलो इन दोनों जानवर को यहाँ से भगाना पड़ेगा। ये तो खरगोश लग रहा है और ये दूसरा तो गधा लग रहा है। तुम दोनों यहाँ से जाते रहो। तुम दोनों नन्ही मुन्नी चिड़िया आराम से पकवान बनाना। अरे ये क्या, इस वाले गुड्डे के बगल में ये कौन आया हुआ है? अरे दो दो तोते आए हुए हैं। ये दोनों आपस में क्या कर रहे हैं? तुम दोनों आपस में करते रहो। आज की कहानी देखने में तो बहुत मजा आया। इन दोनों गुड्डों के पास में पानी पीने के लिए एक एक हैंड पंप आया हुआ है और यहाँ घर के सामने तो पकवान बन रहा है। पकवान खाने में आज बहुत मजा आएगा। और यहाँ पर प्यारे से बंदर जी आए हुए हैं। इस वाले बंदर के ऊपर ये बड़ी सी चिड़िया जाकर बैठी हुई थी, इसको वहाँ से नीचे उतारा गया। और इस वाले डॉक्टर जी से आज दवा करवाने के लिए बड़ा सा हंस आया हुआ था। आज इसने तीन तीन अंडे दिए, तीनों अंडे अब सुरक्षित हैं। अब तुमको डरने की कोई बात नहीं है। यहाँ डॉक्टर जी के कितने बच्चे? एक दो तीन तीन। और ये तीनों बच्चे आराम से सुरक्षित बैठे हुए हैं। ये सबसे छोटी वाली हाथी के ऊपर बैठी हुई है। आओ तुमको पहले नीचे उतारते हैं। किसी जानवर के ऊपर अधिक देर तक नहीं बैठना चाहिए, नहीं तुम चोट खा जाओगी। अरे प्यारी सी हाथी, तुम आराम से घर के ऊपर बैठे रहना। आज घर की सुरक्षा करने के लिए बड़े से स्पाइडरमैन आए हुए हैं और यहाँ ढोलक बजाने वाली बिल्ली भी आई हुई है।
अरे बहुत बढ़िया। और एक लोग ढोलक बजाने वाले गणेश जी भी आए हुए हैं, ये सभी बहुत अच्छा बजा लेते हैं। अरे ये क्या खरगोश भाई, तुम आराम से यहाँ बैठे रहो। और पीछे वाले अलमारी में दो दो मधुमक्खियां छिप कर बैठी हुई हैं। और यहाँ पर ये क्या चिंटू और इसके बगल में इसकी प्यारी सी बहन चिंकी, ये दोनों आराम से यहाँ बैठे हुए हैं। इस छोटे वाले लड़के को क्या हो गया? अरे आओ तुम यहाँ से नीचे उतरो, ये तो डर के हमारे घर के ऊपर जाकर बैठा हुआ था। आज यहाँ पर मदद करने के लिए कौन आया हुआ था? अरे वाह, मोटे वाले हल्क जी अपने शेर को लेकर आए हुए थे और ये दूसरे वाले सुपरमैन बाघ को लेकर आए हुए थे। यहाँ आज की कहानी देखने में तो बहुत मजा आया। इस चिंकी बिटिया की मम्मी जी और पिताजी दोनों लोग आए हुए हैं और यहाँ घर के ऊपर तो तरबूज रखा हुआ है। अगर आज की कहानी आप सभी को पसंद आई हो तो इस वाले कहानी को लाइक करिएगा। मिलते हैं किसी दूसरी अच्छी सी कहानी में। बाय।